रादे रादे दोस्तों आप देख रहे हैं वैदिक टीवी और मैं हूँ आपकी दोस्त मिगा वर्मा आज आपको बताते हैं कि सितंबर में कौन सी वो राशियां है जिनका भाग्य चमकने वाला है उनको कौन-कौन से शांदर मौके मिलने वाले हैं मुरिशब राशी सितंबर के महीने के शुरुआत आपके लिए थोड़ी गड़बड हो सकते हैं इस दौरान आपकी सेहत और आपके संबंद दोनों थोड़े खराब रह सकते हैं तो आपको ज्यादा ध्यान दिना है इस दोरान आपकी कोई पुरानी बीमारी या फिर जो मौसमी बीमारी होती है उससे आप परिशान हो सकते हैं घर में आपके तनाव भी बन सकता है लेकिन जैसे ही हफते का अंत होगा धीरे धीरे चीजें आपके अनुकूल होती जाएंगी किसी बड़े अधिकारी की मदद से आपके जॉब में आपकी नौकरी में अच्छे परिणाम आ सकते हैं जो लोग नौकरी पेशा हैं उनकी सेलरी बढ़ सकती है जो बिजनस में हैं उनके बिजनस में लाब होगा नए प्रोजेक्ट भ्यूने मिल सकते हैं इस दोरान आपको ज़रू से ज़्यादा खर्च से बचना है वरना आपका बजट गड़ बड़ा जाएगा और आर्थिक परिशानी हो जाएगी आप जहां काम करते हैं वहाँ पे छोटी मुटी बातों को ले कर आप परिशान हो सकते हैं तो इस दोरान आप वहाँ पे सुझबूट से काम ले इस पूरे महीने आपको कोई भी बड़ा निर्णा लेने से बचे रहना है अगर आप किसी से प्यार करते हैं और अपने प्रेम का इजहार करने की सोच रहे हैं तो ये महीना आपके लिए ठीक है लेकिन आपको फिर भी सोच समझ कर कदम उठाना है और जो लोग पहले से ही प्रेम संबंद में चले आ रहे हैं वो अपने लव पार्टनर की थोड़ी सी सेहत का खयाल जरूर रखें उनकी अंदेखी बिलकुल ना करें आप उपाय कर सकते हैं हर रोज आपको दुर्गा चॉलिसा का पार्ट करना है और शुक्रवार के दिन किसी कन्या को सफेद मिठाई खाने के लिए देनी है